Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे कल के सेशन में nifty एंड banknifty क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। उसके पहले हम लोग टेलीग्राम चैनल के मैसेजेस देख लेते हैं। टेलीग्राम चैनल में आज मॉर्निंग में मैंने मैसेज दिया था, nifty स्पॉट अगर 16340 क्रॉस करता है तो 16,400 भी पॉसिबल है। और आपको याद होगा मैंने लास्ट वीडियो में क्लियरली बताया था ऊपर के लेवल पे एक्सपायरी हमें देखने मिल सकती है, पॉजिटिव नोट पे एक्सपायरी हमें देखने मिल सकती है, तो आपका व्यू क्लियरली बुलिश होना चाहिए। मॉर्निंग में मैंने 16,350 का Call भी बाय दिया था 11 रुपीज़ में, 4 रुपीज़ का स्टॉप लॉस दिया था, 18 रुपीज़ 24 एंड 30 का मैंने टारगेट दिया था। उसके बाद आप मेरे मैसेजेस देख सकते हो, इसमें तीनों टारगेट अचीव हुए, first target, second target, third target. और यहाँ पर आप देख सकते हो ये Call ने 37 का हाई बनाया, मैंने बाय दिया था 11 रुपीज़ में। बहुत सारे लोगों का मुझे व्हाट्सएप मैसेजेस आया, काफ़ी लोगों ने इसमें अच्छा प्रॉफिट कमाया। डिस्कस करते हैं कल के सेशन में क्या-क्या लेवल्स पॉसिबल है। सो ये nifty का डेली चार्ट है, आपको क्लियरली दिख रहा होगा यहाँ पर ये अप ट्रेंड कंटिन्यू कर रहा है और ये हैमर कैंडल का भी हाई इसने क्रॉस किया है और अपसाइड मोमेंटम हमें देखने मिल सकता है 16,450, 16,500 ये टारगेट पॉसिबल लग रहे हैं nifty में। तो कल के सेशन में भी आपको बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। कोई भी इंट्राडे डिप मिलता है 16,300 के आसपास, काफ़ी अच्छा बाय रहेगा for a intraday target of 16,450, 16,500। ये nifty का 15 मिनट का चार्ट है और मैंने आपको बताया भी था कि एक, एक ट्रेंडेड एक्सपायरी हमें देखने मिल सकती है। एग्जैक्टली इस रेजिस्टेंस के आसपास ही क्लोजिंग हुई है। अगर ये लेवल के ऊपर निकलता है तो और अपसाइड मोमेंटम हमें देखने मिल सकता है। 16,400, 16,450 तक के लेवल्स हमें इजीली देखने मिल सकते हैं nifty में। सो कल के सेशन में भी आपको बाइंग की तरफ ध्यान देना चाहिए। और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये लगातार हायर लोज बनाते जा रहा है 15 मिनट के चार्ट पे, तो क्लियरली एक अप ट्रेंड में है और आपको बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। nifty में 50 से 60 पॉइंट का स्टॉप लॉस फॉलो करना, उससे ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस मत रखना और बाइंग की तरफ आपको ज़्यादा ध्यान देना है। ये banknifty का डेली चार्ट है और banknifty मैंने आपको क्लियरली बताया था कि रेंज बाउंड लग रहा है, साइडवेज लग रहा है और banknifty आप देख भी सकते हो एक छोटी रेंज में ट्रेड कर रहा है। अभी भी मुझे banknifty थोड़ा साइडवेज ही लग रहा है, रेंज बाउंड ही लग रहा है, क्योंकि नीचे में 35,600, 500 काफ़ी अच्छा सपोर्ट है, ऊपर में 36,100, 36,200 स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। सो banknifty मुझे ओवरऑल रेंज बाउंड लग रहा है, इसमें आपको trading थोड़ा अवॉइड करना चाहिए। और अगर आपको ऑप्शंस राइटिंग करना आता है तो आप ऑप्शंस राइटिंग banknifty में कर सकते हो। ये banknifty का 15 मिनट का चार्ट है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कंप्लीटली रेंज बाउंड सेशन हमें देखने मिला है। लास्ट के 15-20 मिनट में काफ़ी अच्छी बाइंग हमें देखने मिली है। तो कल के सेशन में अगर 36,000 के ऊपर निकलता है, जो कि राउंड ऑफ लेवल है, साइकोलॉजिकल लेवल है, तो banknifty 36,200, 36,300 तक भी जा सकता है। सो 200-300 पॉइंट का रैली हमें देखने मिल सकता है banknifty में अगर 36,000 का लेवल क्रॉस करता है banknifty तो। बट ब्रॉडर व्यू की अगर बात करें तो banknifty रेंज बाउंड ही लग रहा है। 36,200 के ऊपर मेजर ब्रेकआउट हमें देखने मिल सकता है। लाइव Market में लेवल्स में कुछ भी चेंजेस रहा तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल में अपडेट कर दूंगा। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल में आपको ऑप्शंस बाइंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं, ऑप्शन सेलिंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं और कैश लेवल इंट्राडे ट्रेड्स भी मिलते हैं, जिसमें आप इंट्राडे में दो से तीन हज़ार रुपये कमा सकते हो। और ये हमारे वेरियस कोर्सेज है, अगर आपको सीखना है तो आप हमारे कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हो। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। मोबाइल ऐप का भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.